अज असी करनी है एक्सरसाइस 4.2 इदे विच कोश नमबर 1 है साड़िकुल मैच दा फोलोइंग ते कोश नमबर 1 दा जो ए बाट है साड़िकुल इदे विच ना कुछ सनु फिगर्स गिवन ने ठीक है जी मैं तो आनुएक वारी ए जो है दिखा दिनना हाँ ए साड़िकुल पहली कोलम है ठीक है ए वली जो है साड़िकुल फिगर्स दी कोलम है ते ए जो है 1 बाइ 4, 2 बाइ 3, 1 बाइ 2, 1 बाइ 6, 1 बाइ 8 अते 1 बाइ 3 ए जो है साड़िकुल सेकिंड कोलम है ठीक है ए फ्रेक्षन दी कोलम है साड़िकुल इना फिगर्स नू इना फ्रेक्षन दे ना सनु मैच करना है ये इसतों बात- सठेकोल जो है इत्ते एक थर्ड कोलम है यह देख सकते हैं से ठेक है इधविच सनू जो है इनादे एकोडिंग, जिवैं इत्ते फ्रैक्षन लिट्ती गई है, 1 ौ 4, उसनू जो है सनू words दे वीच इत्ते जो है, 3rd Oğlum दे वीच देखना है कि 1 अपोन इत्थे जो है third column दे विच इत्थे लिख्या हمل रिख्या होया है ठीक है तो चलो start करते हां अजी जि मैं क्या सी देख सकते हां कि साढ़े कोल जो question 1 दा a part है इस a part दे वीच साढ़े कोल जो है एक box given है ते इस box नो two parts से विच डिवाइड किता गया है ते one part जो है green color किता गया है one part नो ते जो दूझा पार्ट है वो जो है white है ते असी जो है इस box दे according जो है इधी fraction देखनी है इस column दे अंदर ते इत्धे असी देख सक दे हां कि जड़ा एं box है एं जो है two parts से वीच divided है इट मीन्स कि जो टोटल नंबर ओफ पार्ट्स हैं जोए कि ए जो है वन पार्ट हो गया ते ए जो है टू सेकिंड पार्ट हो गया ठीक है ते इट मीन्स कि इस बोक्स दे अंदर टू पार्ट्स हैं यानि कि जो टोटल नंबर ओफ पार्ट्स हैं इस बोक्स दे अंदर ओता जो डिनोमिनेटर होंदा है वो दे विच असी टोटल नंबर ओफ पार्ट्स नो लिख दे हाँ इट मेंस कि नीचे जो है वो जो है टू जो है आएगा ठीक है ते हूँ असी इत्य देख लैने हाँ सेकंड कोलम दे विच साड़े कोल जो डिनोमिनेटर है फर्स्ट वो जो है फोर है ते इत्य जो सेकंड दे विच डिनोमिनेटर है वो थ्री है ते थर्ड दे विच डिनोमिनेटर जो है साड़े कोल टू है ते फोर्थ दे विच जो डिनोमिनेटर है वो जो है है 6 है थे 5 तो दे अंदर साथे कोल इनॉमिनेटर 8 है थे 6 ते अंदर साथे कोल डिनॉमिनेटर जो है 3 है It means कि जो यह वन बै टू वाला है न एंसाड़ा अंसर होएगा ठीक है क्योंकि इदे वीच है कि मैं तो में दास देना हां कि जिन वे साथे कोल जो है इते यह जो यह सबंब जो नंबर ओफ पार्ट्स ऐं ठीक है यह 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 दहुत्य लुक्स के तोटन नंबर ओफ पार्ट्स शर्ण नियमलेटर दे वीच जो टू है यह यह कि टोटल नंबरों पार्ट्स उसनों आपा लिखांगे डिनोमिनेटर दे वीच ते ए जो है साधी फ्रेक्शन बढ़ गई ते इट मींस कि जो कोश्ण नबर वंदा जो ए पार्ट है ते इधा जो मैच है वो जो है वन बाई टू है ठीक है ते कोश्ण नबर वंदा जो ए बा होना है ते मैं तो अनूं दसदा हां कि जो बाई टू हूना है असे सारे जान दे हां कि वन बाई टू ता मतलब हाफ हुना है ते ए जो हाफ है इत वो ता 1 by 2 है ते 3rd कोलम दे अंदर उदा आंसर जो है half है ठीक है जी ता ए हो गया साड़ा question number 1 दा answer हुँन असी देखांगे question number 1 दा जो B part है एदे वीच हुँन असी देख सकते हैं साड़े कोल जो है total 1, 2, 3 ते जो colored part है वो जो है 4 है ठीक है question number 1 दा जो B part है साड़े कोल उदे वीच आसी देख सकते हैं कि साड़े कोल टोटल number of parts 4 ने ठीक है एस साड़े कोल एक triangle वाली shape दित्ती हुई है सानू ते उस triangle दे अंदर जो है 4 triangles ने जो कि small triangles ने question number 1 दे B part दे वीच साड़े कोल टोटल number of parts जो है 4 ने ते असी second column दे वीच अगर आसी देखियें जो denominator है जिमें कि total number of parts सानू 4 पता चाल गए ने it means कि denominator 4 आएगा ठीक है ते अगर आसी इसनों देखियें ता इदे वीच जो denominator है वो जो है 4 आ रहा है बाकी होर किसी दे वीच भी जो है denominator 4 नहीं आ रहा इट मेंस कि साड़ा आंसर एही होएगा ते नाले इदे वीच असी होर भी देख सकते हैं कि जिवे मैं हूँ ने 4 वाला लिख्या है 1,2,3,4 एदे वीच जड़ा 4 वाला है वो जो है color है ते it means कि total ता साड़े को total number of parts जो है 4 ने ते इना 4 parts ते वीच्चो 1 जो है वो color है ते ए जो fraction है बिल्कुल सही है साड़ी एदे वीच numerator 1 है एदा मतलब कि जो number of colored parts है वो जो है 1 ह ते नीचे जो 4 है denominator दे वीच इदा मतलब है कि जो total number of parts है वो जो है 4 ने ते हूँ असी third column दे वीच देखना है कि इस fraction नो कि ते लिख्या हुया है ता मैं तो अनुए तरीका दास देना है जिवे कि numerator दे वीच साड़े कोल है 1 ते ए आ गया साड़े कोल 1 ठीक है ते हूँ डि है कि 4 लिख्या हुया है ते इत्ते विख सकते हैं कि hyphen तो बाद जो है fourth लिख्या हुया है दी जो इस पेले आनदा है ते जो denominator 4 है थिक है वो जो है असी पीछे लिख दे है ते 1 जो है पहला आ गया फिर आ टे फोर्थ उसी हाईफन लिख्या ते fourth उस बाद लिख्या हुया ह इट मींस कि इदा आंसर, कोश्च नमबर वन ता जो बी पार्ट है, इदा आंसर जो है इतना वन बै फोर हो गया, ते वन बै फोर नो असी जो है इतना वन फोर्थ लिखना है जिमें की थर्ड कोलम देवीच सनु दित्ता होया है, हाँ जी, हुन असी करांगे कोश्च नमबर येलो कलर दे नाल, ये फूली जो शेप है, इनnya अन्र जो शेप है ये फोर में 6 ने ते ट मेंज की साठा जो आंसर होएगा, जो है आंफोम अपौन 6 होएगा, 6 क्यों आया क्योंकि total number of shapes 6 ने it means कि जो 6 है denominator दे वीच आएगा तो 1 जो है color है it means कि 1 जो है numerator दे वीच आएगा it means कि जो question number 1 दस C part है इदा answer जो है ए है ठीक है ए वाला 1 अपोन 6 ठीक है जी तो यह असी matching करती है हुन असी third column दे अंदर देखना है कि 1 upon 6 ने आपा किद्दा लिखना है तो आसी देख सकते हैं कि 1 आसी पहला लिखना है तो area ठीक है इस तो बाद आसी hyphen बागे 6 लिखना है तो यह जो 6 है area ठीक है it means question number 1 दा जो C part है उदा answer second column दे अंदर 1 upon 6 है तो third column दे अंदर जो है 1 6 है हाँ जी हुन असी करांगे question number 1 दा जो deep part है इदे वीच आसी देख सकते हैं साड़े कोल A जो है एक box given है तो इस box देंदर जो है 8 जो है hearts बने हुए है यानि कि दिल दी जो shapes सुंदिया है वो जो है बढ़ाया हुए है तो इना 8 जो जो दिल दी shapes है या हर दी जो shapes है इना दी चो वन जो है वो color है ठीक है यह सी देख सकते है वन जो है colored है it means कि साड़ा answer जो है 1 upon 8 होएगा ठीक है तो यह जो है साड़ा answer है असी matching करदांगे इद्धा जो 1 है वो जो है number of colored हर्ट है ठीक है तो जो 8 है वो जो है total number of hearts है ठीक है ते इसमें अपना लिखना है 1 8 इदा answer होएगा ते इदा answer असी देख सकते है सब तो उपर लिख्या होया है ठीक है 1-8 ठीक है यह जो है इदा answer होएगा हाँजी अग्य साड़ी कुल जो है इपार दे अंदर एक box है ते उस box नों इना ने जो है 3 parts दे अंदर डिवाइड किता होया है यह तुसी देख सकते हो 1, 2, 3 ठीक है हाँजी ते इस box नों इना ने जो है 3 parts दे बिच्च दिवाइड किता होया है ते इना 3 parts दे विच्चो असी देख सकते हैं कि 1 part जो है जो कि ये नीचे लिख्या हुया है, ठीक है, नूमीनेट्र है, छो इज पहले लिख्या जानदा है, जो दिनॉमिनेटर देविश नहीं है, उस नूमिनेटर देविश लिख दियां, शर्षान जो ई पार्ट है, हम justify और गां। Q 1 पार्ट है, इदे वीच असी देख सकते हैं, 2 पार्ट है, टोटल न्म्बरों पार्ट साड़े कोल 2 है, 2 अपोन 3 होगा, ऑधा अंसर इधा वह इसल करना, एदा answer जो है ए वदा है ठीक है 2 upon 3 2 जो है number of colored parts है 3 जो है total number of parts ने ते इस तो बाद होन असी third column देंदर देखना है कि ये कित्थे लिख्या हुया है ते असी जो है बिलकुल नीचे आवाँगे ए जो है लिख्या हुया है ठीक है numerator दा 2 आ गया ते denominator दा जो है third यानकी 3 जो है असी लिख दितता है ते 2-3 ता ए सी साड़ा question number 1 दा question number 1 ते इदे A, B, C, D, E, F जिनने भी parts C असी जो है कार ले है हुण असी करांगे question number 2 हाँ जी question number 2 दे वीच साड़े कोल जो है इत्थे match दा following है हाँ जी ते इत्थे आसी देख सक दे हाँ question number 2 दे वीच हाँ जी match the following ते इदे वीच हुण सानू जो है जिमें इत्थे जो है एक कुछ A, B, C, D, E करके parts देते हुए है ते सामने जो है सानू इना options दे विच्चो match करना है ते मैं तो हुण दस्या है अग्गे कि असी जो है जिमें साड़े कोल ए जो है question number 2 दा ए पार्ट है ए दे वीच पहला है साड़े कोल 1 अपोन 10 ते हुण असी देखना है कि जो ए second column है साड़े कोल second column दे वीच जिमें कि ए जो है साड़े कोल 2nd column है एक वारी मैं इसनों सही करता है एक मिनिट हाँ जी ए जो है साड़े कोल 2nd column है second column दे वीच सनों जो है first वाली column दे नाल मैच करना है जिवे हुण question number 2 दा जो ए पार्ट है ए दे वीच साड़े कोल है 1 अपोन 10 ते है second column दे वीच आसी देखिए ता numerator 1 पहला आएगा ते उससे बाल आसी 10 लिखना है इट मीन्स कि इदा answer जो है वो जो है 1 अपोन 10 दा ए जो है 5 वाला answer होएगा 1 10 ठीक है ते इवे ही हुण question number 2 दा जो B पार्ट है ए दे वीच साड़े कोल जो है 1 अपोन 2 है ते असी जो है इत्ते 1 अपोन 2 देख देयां ते 1 अपोन 2 उन्हों मैं तो पहला भी दस्या है कि असी half लिख दे हुण नहीं हाँ इट मीन्स कि इदे सामने वाला answer होएगा यानकी half ठीक है उन question number 2 दा जो C पार्ट है इदे वीच साड़े कोल जो है 1 अपोन 4 है ते मैं तो अन्हों दस्या है कि पहला numerator लिख दे है यानकी 1 लिख जाएगा ते उस तो बाद असी 4 लिखांगे ते it means question number 2 दा जो C पार्ट है इदा answer होएगा एवला 1 यानकी 1 4 ठीक है जी उन question number 2 दा जो D पार्ट है 1 अपोन 8 ते असी इत्थे देख सकते हैं साड़े कोल जो second कोलम दे अंदर 6 है यानकी 1 और 8 ठीक है ए जो है इदा answer होएगा question number 2 दा जो E पार्ट है 1 अपोन 6 इदा answer जो है एवला 4 वला है 1 6 ठीक है जो denominator है वो जो है पीछे लिख्या जानदा है ते जो numerator हुनदा है वो जो है पहला लिख्या जानदा है हाँ जी F पार्ट दे अंदर जो है 1 अपोन 3 है इट मेंस की असी लिखांगे 1 3 ठीक है ते इदा answer जो है एवला है 1 3 ठीक है 1-3 ता A सी question number 2 हून सी करांगे question number 3 हाँ जी question number 3 दे अंदर की है साड़े कोल की fill in the blanks है साड़े कोल सनु मैं तो हुन्हों दास देनना है एक मिंट कि जिमें इत्थे जो है कुछ सनु ए पार्ट देविश दित्ता गया है कि 1 by 3 पार्ट ओफ 9 गुवावास ठीक है ते इस नों सोलो करके इत्थे जो है सनु अप वर्ड लिख्या हुया है मैं एक वरी दुबारा दिखा देना तो आनों जिमें ए वर्ड लिख्या हुया है पार्ट ओफ ठीक है इस वर्ड नों यानकी पार्ट ओफ नों असी हटा के जो है simply बस multiplication दा साइन लगाना है ठीक है 1 by 3 पार्ट ओफ 9 गुवावास असी इस असी जान देया कि 9 जो है 3 जो है 3 दे टेबल ते डिवाइड कर सकता है इट मींस 3 3 जा 9 होनता है हांजी हुन असी 1 नों 3 नों मिलेगा 3 ठीक है ते ए जो है साड़ा आंसर होएगा ते इत्थे असी लिखांगे इस बोक्स दे अंदर ठीक है मैं इत्थे एक मिनेट अपना स् अपना अंसर लिखांगे ते ए जो है साड़ा आंसर आया है 3 गुवावास मैं दुबारा दास रहां कि सानू जो है पार्ट ओफ नों हटा के मल्टिप्लिकेशन दा साइन लगाना है ते उस तो बाद सानू जो है मल्टिप्लाई करना है या डिवाइड करना है जिमें वही 1 कोशन नुबर थर्ड दा जो बी पार्ट है 1 by 6 पार्ट ओफ 12 टोफिस ठीक है 1 by 6 पार्ट ओफ 12 टोफिस इस दे वीच विच भी हून असी जो है ए पार्ट ओफ नों हटा के इत्थे मल्टिप्लिकेशन दा साइन लगा मांगे ते 6 जो है 12 नों डिवाइड करेगा 2 दे उप कोशन नुबर थर्ड दा जो C पार्ट है इदे वीच असी पार्ट ओफ नों हटा के मल्टिप्लिकेशन दा साइन लगा मांगे फिर 18 नों असी 6 नों डिवाइड करांगे 6 3 जो 18 होंदा है ठीक है इट मीज हून असी 1 और 3 नों मल्टिप्लिप्लिए करांगे तो साड़ा आ हटा के मल्टिप्लिकेशन दा साइन लगा मांगे फिर आसी 4 नाल 16 नों डिवाइड करांगे 4 दे उपर ठीक है ते 1 नों 4 नों मल्टिप्लिप्लाई करांगे तो साड़ा आएगा 4 पैंसेल्स ठीक है जी हून इपार्ट है साड़े कोल 1 by 10 पार्ट ओफ रुपीज 20 ते हून असी 1 अटे 2 नों मल्टिप्लाई करांगे तो साड़ा आएगा रुपीज 2 ठीक है तो यह इसे क्रीम से चाही नाल लिखना ज्रोरी होंदा है क्योंकि यह यूनिटिस होंदे हैं इना वी मांक्स होंदे है हां जी कोश्च नमबर थार दा जो एफ पार्ट है इदे विच वी आसे सेम करना है यानिकि पार्ट ओफ नूँ अटा के असी जो है multiplication दा साइन लगाना है फिर आसी 100 जो पैंसिल्स है उसनों जो है 10 डिवाइड करांगे 10 10 जा 100 होंदा है हां जी हुन असी 1 नू 10 ना मल्टिप्लाई करांगे ता साड़ा आंसर आएगा 10 पैंसेल्स ठीक है जी हां जी हुन असी अग्गे जो लास्ट टू पार्ट से जी और एच वो जो है कर लेने हैं हां जी पार्ट देंदर है 1 बाइ 10 पार्ट ओफ 100 सेंटीमेटर पार्ट ओफ नू हटा के असी मल्टिप्लिकेशन ता साइन लगा मांगे ते फिर असी जो है 10 नू 100 नू 10 डिवाइड करांगे ता जो है 10 आएगा इस तो बाद असी 1 नू 10 नू अल मल्टिप्लाई करांगे ता 10 आएगा ठीक है ते असी स बोक्स देंदर अपना आंसर लिखता हैंगे 10 सेंटीमेटर ठीक है इट मीन साधा आंसर है 10 सेंटीमेटर है हां जी एच पार्ट है साड़िकोल इत्थे भी असी पार्ट ओफ नू हटा के मल्टिप्लिकेशन ता साइन लगा मांगे फिर असी 32 लद्डूस नूए89 डिवाइड करांगे 8400 था competitive होंदा है बिर असी वह नूं फॉर नूं में इता साठा अंसर आएगह ट्यक bubbling कित्ता ता साठा अंसर आया फोर किसा चरहें Paul लड्डूस एंजी सेसे सट्या कोश्यन नमिर थाड हाँ जी स्टूटेंट्स जे अगर तो हनू कोश नमबर थार्ड दे विच कोई वी अगर प्रॉब्लम है या कोई वी दिक्कत है ता मैं जो है एक वारी उसनों दुबारा तो समझा दे ना है कोश नमबर थार्ड ती स्टेट्मेंट तो से देख सकते हो मैं मुबाइल दे अंदर जो है पीडिया फाइल ओपन का रखी है तो से देख सकते हो कोश नमबर थार्ड फिलिंग दा ब्लैंक से ठीक है ते इदे बीच साड़े कूल जो है ए पार्ट है वन बाइ थरी पार्ड ओफ नाइन गुवावास इस इक्वल टू इथे तुसी वेक सरदे हो कि साड़े कूल जो है ब्लैंक बोक्स है ठीक है ते इथे गुवावास है ते इमें ही जो थर्ड जो बीपार्ट है इदे वीच 1 by 6 part of 12 toffees is equal to black box है ते इत्थे साड़े कोल जो है toffees है ठीक है ते हुण मैं तो आनों करके दिखा दिनना कि इसनों अपना solve किद्धा करना है हाँजी मैं जो इत्थे पहला ही करके रख्या है ताकि टाइम जो है ज़्यादा waste ना हुए अग्गे ही काफी वीडियोस जो है lengthy हो जान दिया है मैं जस्ट वीडियो दे टाइम नूँ जो है थोड़ा कटान वास्ते ही पहला solve करके जो है रख्या है ते मैं तो आनों easily समझाव पार्ट ओफ है जड़ा ये word लिख्या वाया है पार्ट ओफ इसनों हटा के ऐसी multiplication दा sign नीचे नों लिखना हुंदा है वन बै थ्री एसटीज रहेगा कोई change नहीं होगा ते जो ए पार्ट ओफ है इसनों हटा के ऐसी multiplication दा sign लिखना है ते इस तो बद नाइन गुआवास ये multiply करां कि ता इत्थे जो है answer साड़े को त्री आएगा ठीक है it means कि इदा साड़ा answer जो है 3 गुआवास है ठीक है गुआवास ये गुआवास ठीक है साड़ा answer है 3 गुआवास इदा ही जो कोश नम्र थार दा बी बाट है इदे भी साड़े को जो है 1 बै शिक्स पार्ट ओफ 12 तोफीज है ठीक है 1 बाइ 6 फार्ट ओफ 12 टोफीज जिवें ऐसी पहला किता है कि पार उफट नवाटा के स्यम्पल मॉल्टिबिकेशन दा साइन लगाना है तिक है जो पार्ट उफ है उस्सनों हटा कि एसी मुल्टिप्लिकेशन दा साइन लाक्र उगाना है तो उससे टू टोफीज आ जाएगा ठीक है हाँ जी हुन कोश नमबर थाड़ था जो C पार्ट है इदे वीच साड़े कुल है 1 by 6 1 by 6 पार्ट ओफ 18 आइस क्रीम्स ठीक है 1 by 6 पार्ट ओफ 18 आइस क्रीम्स ते ए जो है मैं इते सोल करके लिख्या हुया है तो उसे देख सकते हो हाँ जी 1 by 6 जिते पार्ट ओफ है उसनों हटा के मल्टिप्लिकेशन दा साइन 18 आइस क्रीम्स एज़ टीज 18 नू जो है 6 3 दे टीबल 3 दे उपर जो है डिवाइड करेगा 6 3 जा 18 हुन्दा है 1 नू 3 नल मल्टिप्लाई करांगे इट में साड़ा आंसर जो है 3 आइस क्रीम्स आ जाएगा ठीक है एमें ही डी बाट है साड़े कुल 1 by 4 पार्ट ओफ 16 पैंसेल्स जो पार्ट ओफ वर्ड है उसनों हटा के मल्टिप्लिकेशन दा साइन ते 1 by 4 नू हुनसी उन अग्य जो है साड़े कुल E पार्ट है हाँ जी E पार्ट दे वीच असी देख सकते हैं साड़े कुल जो है इत्थे है 1 by 10 पार्ट ओफ रुपीज 20 ता मैं तो आनों दस्से है कि पार्ट ओफ में हटा के मल्टिप्लिकेशन दा साइन ते जो रुपीज 20 है इसनों से 10 दे नाल डिवाइड करांगे ता 10 2 जा 20 हुन्दा है 1 नू 2 नाल मल्टिप्लाई करांगे ता साड़ा आंसर आएगा रुपीज 2 ठीक है इमें ही साड़े कुल जो है F पार्ट है इदे वीच है 1 by 10 पार्ट ओफ 100 पैंसेल्स ते पार्ट ओफ नो हटा के मल्टिप्लिकेशन दा साइन ते 100 नो असी 10 डिवाइड करांगे ता 10 10 जा 100 हुन्दा है 1 नो 10 नो मल्टिप्लाई करांगे ता साड़ा आंसर आएगा 10 पैंसेल्स अग्गे जो है G पार्ट है साड़े कुल G पार्ट दे वीच साड़े कुल जो है 1 by 10 पार्ट ओफ 100 सेंटीमेटर है ते पार्ट ओफ नो हटा के असी मल्टिप्लिकेशन दा साइन लगावाँगे ते 10 10 जा 100 हुन्दा है ते 1 नो 10 नो मल्टिप्लाई करांगे ता साड़ा आंसर आएगा 10 सेंटीमेटर इमें ही H पार्ट है साड़े कुल 1 by 8 पार्ट ओफ 32 लट्डूस ते पार्ट ओफ नो हटा के मल्टिप्लिकेशन दा साइन ते 32 नो असी 8 नाल डिवाइड करांगे ता 8 4 जा 32 होंदा है 1 नो 4 नाल मल्टिप्लाई करांगे ता साड़ा आंसर आएगा 4 लट्डूस ठीक है ता एसी कोशन नमबर 3rd मैंनो लग्या कि जो डिजिटल पैन नाल मैं तो हनो समझाया है हो सकता है कुछ Missing हो गया होए या तो हनो समझ ना आया होए ता मैं दुबारा तो जो है एक कोशन तो हनो करवा दिता है ति अगर ता भी तो हनो कोई दिक्कत आंदी है तो तुसी मैंनो कमेंट दे विच लिख सकते हो यहां कुछ भी अगर तुसी कुछ ना जान दे हो था comment देवीच मैं लिखके पूछ सकते हो ठीक है ता AC कोश नमबर 3 देवीच कुछ नहीं करना सी just part of वाला जो word है उसनों हटा के multiplication दा sign ते फिर इना दोवन वसी multiply करना है जा फिर A कहलो कि जड़ा वी नमबर इस साइड तो होएगा उसनों ये नीचे वेले नमबर देवाल असी divide करना है तो जो answer आएगा उसनों जो है असी इस blank box से वीच लिखना होंदा है ठीक है ता AC साठा कोश नमबर 3 हुन असी करांगे कोश नमबर 4 हाँ जी असी जो है पहला कोशन नों समझ लेने हाँ भी कोश नमबर 4 दी statement की है ते कोश नमबर 4 देवीच साठा कुल पुछिया की गया है ठीक है इस तो बाद असी जो है कोश नमबर 4 नों attempt करांगे ठीक है जी हाँ जी गोश नमबर 4 जो है साठेकोल इदी statement है साठेकोल हाँ जी नेहास अंकल ब्रोट ए बिग चोकलेट विच लुक्स एस फोलोईंग डायग्राम ते नेहा दे अंकल ने जो है उदे वास्ते नेहा दे वास्ते एक बिग चोकलेट जो है ब्रोट यान की खरीद दी है फोलोईंग डायग्राम जो की कुछ इद्धा दी नजर आंदी है ठीक है नेहा दे अंकल ने एक बिग चोकलेट नेहा दे वास्ते खरीद दी है जो की कुछ इस बिग डायग्राम दे वरके ठीक है जो की इस डायग्राम दे वरके जो है नजर आंदी है ठीक है जी ते इदे वीच है की है साड़कुल हुन टोटल जो है इदे अंदर साड़कुल D मतलब A तो लहके D पार्ट से है यानिकि ये सन 4 पार्ट से आंसर देने है जो A पार्ट है इदे वीच उन्हाने साड़कुल पुच्छा है नेहा गेव हाफ पार ओफ और चोकलेट टू हर सिस अपनी सिस्टर निदी नो दे दितता है ठीक है? How many pieces of chocolate will she give to निदी? इनना दा question A है कि जिनने भी ये pieces है इस चोकलेट दे इनना द विच्छो किन्ने pieces नेहा ने अपनी सिस्टर निदी नो जो है दे दितते ने ठीक है? ते जो first line है उदे वीचे कह रहे है कि नेहा गेव हाफ part of her chocolate to her sister निदी नेहा ने अपनी चोकलेट दा half part याने की अद्दा हिस्सा जो है अपनी सिस्टर निदी नो जो है दे दितता है ठीक है जी? इनना दा question है how many pieces of chocolate will she give to निदी? ते total जो है pieces है इस चोकलेट दे अंदर इना pieces दे विच्छो नेहा ने जो है किन्ने pieces अपनी निदी नो जो है दितते हैं हांजी पहला असी जो है count कर लेनी हा कि total number of pieces इस चोकलेट दे अंदर किन्ने ने है हांजी 1,2,3,4,5,6,7,8 8 जो है pieces उपर ने ते 8 ही pieces नीचे ने it means कि total number of pieces इस चोकलेट दे अंदर जो है 16 हो गई ठीक है it means total number of pieces in the chocolate is equal to 16 ते असी जो है उन स्टा ठीक है जी जो total number of pieces है चोकलेट दे अंदर ओ जो है 16 है ते इदे वीच सनु statement दे अंदर उन्हाने दितता है first जो ए पार्ट है नेहा गेव half part of her chocolate to her sister नीदी नेहा ने जो है अपनी चोकलेट दा जो half part है यानिकी जो 1 by 2 हिस्सा है ठीक है ओ जो है अपनी sister नू यानिकी नीध part नो अगर असी fraction दिविच लिखना है यान की अगर आसी half part नो अगर आसी fraction दिविच लिखना है ता इ trou ए दा मतलब होन दा है कि 1 by 2 ठीक है fraction दिविच अगर आसी half part नो लिखांगे ता辇ना the problem होईगा by जो ए डीक है टू जो है 9 है marks ik अटे टो जू है इन सथी आ इंदर यानकी 1 by 2 हिस्सा जो है नेहा ने अपनी सिस्टर निदी नो दितता है तासी करांगे कि 1 by 2 नो यानकी half part नो जो है 16 यानकी total number of pieces in the chocolate देनाल multiply करांगे ठीक है तेहून जो ए 2 है 16 नो डिवाइड करेगा 8 दे उपर 2 8 सा 16 होंदा है it means ये जो 2 है ये वाला 2 16 नो डिवाइड करेगा 8 दे उपर ठीक है है हाँ जी 8 दे उपर जो है ये वाला जो 2 है डिवाइड करेगा 16 नो जो है ये वाला 2 डिवाइड करेगा 8 दे उपर 2 8 सा 16 होंदा है यानि कि निहा ने जो है अपनी चोकलेट दे एट पीसिस जो है अपनी सिस्टर नीदी नो जो है दितते हैं ठीक है एट पीसिस ओफ चोकलेट शी विल गिव टू नीदी यह जो है साथा आंसर है अग्ये जो है साथे कुल कोशन नुबर फोर दा जो बी पार्ट है एदे वीच उना ने सानू क्या है नेहा गेव वन एट पार्ट ओफ दिस चोकलेट तो हर ग्रांड मधर हो मैनी पीसिस शी विलड़ गिव टू हर नेहा ने जो है अपनी चोकलेट दा बन एर्फ पार्ट यान कि वन ए एर्ट ठीक है वन एर्ट ठीक है वन ए पहले वाले कोशन्स हैं उन्हाद विछ मैं तो जो नेहा है उसने अपनी चोकलेट दा वन एट पार्ट अपनी ग्रांड मतर नो दितता है उन्हादा कोशन है how many pieces will she give to her कि नेहा ने किन्ने pieces चोकलेट दे जो अपनी ग्रांड मतर नो दितते हैं ते आओ जी हून इसनों सौल करते हैं जी ए जो है बी पार्ट दा आंसर है नेहा गेव 1 एट पार्ट ऑफ दिस चोकलेट टो हर ग्रांड मतर ठीक है ते इदा मतलब की होया कि 1 एट जो दो कहरे है इट मिन्स की 1 अपन 8 ठीक है यानि कि असी जो टोटल नंबर ओफ पीसिज है चोकलेट दे 16 उसनु जो है 1 8 नू 1 8 पार दे नाल मल्टिप्लाई करांगे ते हूँ असी 16 नू 8 दे नाल डिवाइड करांगे ता साड़ नू मिलेगा 8 2 जा 16 इट मेंस कि साठा अंसर आया है 2 पीसिज ते इदा मतलब होया कि नेहा ने जो है 2 पीसिज अपनी ग्रांड मतर नू दित्ते हैं 2 पीसिज शी इदा मतलब है नेहा 2 पीसिज शी विल गिव टू हर ग्रांड मतर ठीक है इट मेंस कि नेहा ने अपनी ग्रांड मतर नू जो है 2 प पार्ट दे अन्दर उनने सनुक किया है कि नेहा ने जो है वन फॉर्थ पार्ट ओफ इस चोकलेट टो हर मदर, हुन इत्थे गाल हो रही है वन फॉर्थ पार्ट दी, इट मेंस की वन अपोन फॉर, ठीक है, यहनकि वन जो है नूमरेटर दे वीच आएगा, ते जो फॉर है ओ जो है डिनोमिनेटर दे विच आएगा ठीक है ते सी बाट दा जो मतलब है उकी है कि नेहा ने अपनी मदर नू जो है वन फॉर्थ पार्ट जो है चोकलेट दा दितता है ते उन्हा दा कोशन साड़े कुल ए है कि हाउ मैनी पीसेज विल शी गिव टू हर कि नेहा ने जो है किन ते 4 डिनोमिनेटर दे विच लेके जो टोटल अमबर ओफ पीसेज है चोकलेट दे विच यनकी 16 देनाल मल्टिप्लाई करांगे ते 1 अपोन 4 मल्टिप्लाई बाई 16 ठीक है टोटल अमबर ओफ पीसेज इन्दा चोकलेट हाँ जी 4 4 सा 16 होंदा है यनकी 4 जो है 16 नो अपनी मदर नो जो है 4 पीसेज देते हैं 4 पीसेज साड़ा आंसर है यनकी निहा ने अपनी मदर नो जो है 4 पीसेज जो है चोकलेट दे देते हैं 3 जी होना सिक रांगे जो डी पार है हैं जी डी पार दे विच आड़े कोल है after giving पीसेज टू आल, rest of pieces शी एड इड इदा मतल जो rest of pieces है, यानकि जो pieces बचे है, she ate, she ate हुंदा है कि उसने जो है वो खा ले है, ठीक है, भी जितने pieces उसने अपनी sister नूँ, grand mother नूँ ते mother नूँ दितते हैं, उस तो बाद जो भी pieces बचे है, वो जो है उसने खा ले है, ठीक है, हां जी, इन अदर question हुण ए है कि how many pieces will she get for herself, भी नेहा कोल अपने वास्ते, यानि खुद्दे वास्ते जो है, किन्ने pieces नेहा कोल जो है, बचे है, ये सनू कड़ना है, ठीक है, यानकि नेहा ने किन्ने pieces खा दे है, ठीक है, या फिर अपने वास्ते किन्ने pieces उसने बचाय सी, ये जो है सनू कड़ना है, यानि कि find out करना है, त यानकी उसनु खुद नू जो है उसनु आपनू जो है किन्ने पीसिस जो है चोकलेट दे मिले है वो अगर असी कटना है तासी की करांगे कि जो टोटल लंबरो पीसिस है चोकलेट दे यानकी 16 ठीक है जो टोटल लंबरो पीसिस है चोकलेट दे यानकी 16 इदे विच्छो असी ओहो पीसिज माइनस करांगे जो पीसिज नेहा ने बाक्या नू यानकी दूजया नूँ दूजया तो इत्थे पाव है कि अपनी सिस्टर नीदी नू ते अपनी ग्रांड मदर नू ते अपनी मदर नू जो पीसिज चोकलेट दे उसने दित्ते सी, ठीक है? असी की करना है जी जो total number of pieces 16 है इदे विच्चो असी subtract करांगे minus करांगे number of pieces नेहा gave to all यानकी ओहो pieces असी जो है subtract करांगे जो pieces नेहा ने चोकलेट दे बाक्या नू आल ता मतलब है कि बाक्या नू जो है यानकी अपनी sister निरी नू ग्रांड मदर नू अते मदर नू जो है इदे वस्ते असी हुन करना की है कि 16 दे विच्चो असी minus ये जो है bracket होंदी है ठीक है मेरे ख्याल तो bracket दा concept class 5 दे अंदर नवा जो है आया है ठीक है ये तो हट्यास दे में भी नवा हो सकता है बट कोई गाल नी समझ लो ये जो है इद्धा दा सिंबल होंदा है bracket दा इजी है कोई टफ नी है इसनों अपना bracket दा सिंबल केंने हा हां जी इदे भी शून असी करांगे कि जोवी पीसिज नेहा ने अपनी सिस्टर निदी नू ग्राण मदर नू अते मदर नू जोवी पीसिज चोकलेट दे नेहा ने इना नू दित्ते सी उओ असी लिखांगे ते उन्हा नू आड करांगे ठीक है 8 पीसिज नेहा ने अपनी सिस्टर निदी नू दित्ते सी ते 2 पीसिज नेहा ने अपनी ग्राण मदर नू दित्ते सी चोकलेट दे ते 4 पीसिज जो है चोकलेट दे नेहा ने अपनी मदर नू दित्ते सी ठीक है it means कि असी जो है इना सार्या नूँ इस брacket दे अंदर add करांगे ठीक है ते 8 प्लस 2 10 हुनदा है 10 प्लस 4 14 हुनदा है ते हाले असी इस नूँ ब्रेकेट दे अंदर फोर्टीन नूँ हुन असी ये ब्रेकेट नूँ हटा देना है ठीक है सब्ट्रेक्ट करांगे, 16 जो है टोटल नम्बरों पीसिज है, इन्दा चोकलेट और 14 जो है, नेहा ने बाक्गी सार्य नो जो है, दित्ते सी, ठीक है वो पीसिज है चोकलेट ते, 16 देविच्चो सी 14 नो जो है, सब्ट्रेक्ट कर देना है यानकी माइनस कर देना है साड़े कोल आया है two pieces it means कि जो number of pieces जो she दा मतलब है कि नेहा नेहा will get for herself यानकी ओहों pieces जो नेहा ने अपने वास्ते बचाए या ओहों pieces जो नेहा जो है खोद चोकलेट दे खाएगी ठीक है तो किन्ने pieces ने जो है two pieces ने ठीक है it means नेहा ने जो है two pieces जो है चोकलेट दे जो है अपने वास्ते बचाएएँ है खाण वास्ते ठीक है number of pieces she will get for herself उसने अपने आस्ते किन्ने pieces जो है चोकलेट दे बचाएएए इदे वास्त यसी की किता है कि 16 दे विच्छो 16 की है total number of पीसिज हैं जो की चोकलेट दिछ हैं इधर बच्चो माइनस किता है नम्बरों पीसिज सुनीहा बें किता है जो की नहेया ने डूजान यह की अपनी सिस्टर नो अपनी ग्रांड मदर नू ते मदर नू दितते हैं ठीक है हाँ जी, AC कोशन नमबर 4 होनसी करांगे कोशन नमबर 5 हाँ जी कोशन नमबर 5 दी स्टेटमेंट है साड़े कौल इदे वीच एक करेक्टर है जी दा नाम है अरजुन हाँ जी कोशन नमबर 5 दी स्टेटमेंट है साड़े कौल अरजुन स्टेडिस इन फिफ्थ क्लास जो अरजुन है वो जो है फिफ्थ क्लास दे विच स्टेडि करता है यहनकी पढ़ता है जो नीचे दितता गया शिड्यूल है जो नीचे दितता गया शिड्यूल है जो नीचे दितता गया शिड्यूल है जो नीचे शिड्यूल दितता गया है जो नीचे दितता गया है जो अरजुन जो है अपना सारा दिन जो है जो है बितान्दा है ठीक है spend करता है यानिकी बितानता है it means कि किनना time केड़े केड़े काम दे वीच ओ जो है लगानता है ओ जो है दस्या गया है नीचे तो चलो जी हुने study करते हैं आसी इसनों हाँ जी साड़कोल पहला है कि one fourth of a day in the school यानिकी अरजुन जो है one fourth ठीक है एक day दा यानिकी इदे वीच मैं एक गाल पहला दो आनों दास देना चाहना हां कि जदो इत्थे गाल हो रही है a day ठीक है a day ता ए सारे नों पता है कि जो एक दिन होंदा है यानिकी a day दे अंदर ठीक है एक दिन दे अंदर जो है one day दे अंदर जो है अपने day दा जो है अपने school दे वीच बितानता है it means कि 24 hours दा one fourth जो है school दे वीच अर्जुन जो है spend करता है ठीक है जी हुन इद्दा ही अगला है कि one third of a day for sleeping ते उस्तबाद है साड़े कुल one twelfth of a day for watching TV one by twelfth of a day for playing one by eighth of a day for school homework ते one by eighth of a day spends with his with grandparents ठीक है ते हुन सानू जो है नीचे एक कुछ questions पुछे गए है ते इना दे answer देने है एदे विच पहला साड़े कुल कोशन है कि how much time अर्जुन spends in school कि किनना time जो है अर्जुन school दे वीच जो है पितानता है साड़े कुल पुछया गया है कि किनना time अर्जुन जो है school दे वीच spend करता है ठीक है जी एजो है साड़े कुल कोशन नबर 5 दा ए बाट है ते असी उपर जो सानू गिवन है statement उदे विच पहला देख देया कि सानू की given है उन्हानने सानू किया कि one fourth of a day in the school कि अर्जुन जो है one fourth of a day in the school ये जो है spend करता है ता असी इदे according ही solve करांगे हाँ जी ता मैं तो पहला ही दास दिता है कि जो एक दिन होंदा है ठीक है यानकी one day दे अंदर जो total number of hours होंदे है ओ जो है 24 होंदे है ठीक है ता असी लिखांगे सब तो पहला starting दे वीच कि total hours in a day यानकी एक दिन दे अंदर किन्ने कंटे होंदे है ठीक है total hours in a day is equal to 24 hours यानकी 4 वी कंटे होंदे है 24 hours होंदे है एक दिन दे अंदर total hours in a day is equal to 24 hours हाँ जी हुन उना दा a part c की question है उना दा how much time Arjun spends in school ठीक है कि Arjun जो है school दे वीच किन्ना time spend करता है ते इदा जो answer सानू कि दित्ता होया है statement दे अंदर ओ जो है कि Arjun spends one fourth of a day in the school कि Arjun जो है ओ जो है one fourth जो है एक दिन दा school दे अंदर जो है spend करता है Arjun spends one fourth of a day in the school हुन one fourth दा मतलब کی है मैं पहला भी दस्ङा है कि one दा मतलब होंदा है one numerator दे वीच आएगा ते फॉर्त दा मतलब होंदा है कि four जो है denominator दे भीच आएगा ते इदा ए जो है fraction बंदी है ठीक है one जो है numerator दे बीच आएगा ते फॉर्त दा जो 4 है वो जो है denominator देवीच आएगा ते इद्धा जो है ए जो है fraction बढ़ेगी ठीक है हुन क्योंकि इते of a day दिगाल हो रही है ते मैं दस्य है पहला भी कि total hours in a day जो है 24 hours होंदे है it means कि 24 hours दा 1 by 4 जो हिस्सा है या part है वो जो है अर्जुन spend करता है school देवीच it means कि आसी 1 by 4 नू 24 hours देना multiply करांगे उन 24 नू जो दो आसी 4 देना divide करांगे ता 4 6 दा 24 होंदा है ते हुन 1 नू 6 देना multiply करांगे ता सनू मिलेगा 6 hours ठीक है it means कि अर्जुन जो है 6 hours जो है spend करता है school देवीच ठीक है अर्जुन जो है 6 कंटे बितांदा है school देवीच हाँ जी हो नसी करांगे question number 5 दा जो बीपाट है इदेवीच साड़कोल पुछा गया है कि for how many hours अर्जुन टेक्स स्लीप for how many hours अर्जुन टेक्स स्लीप यानकि किन्य कंटे जो है अर्जुन जो है सोंदा है यानकि स्लीप लेंदा है इदेवी चुन statement देंदर सनु given है one third of a day for sleeping कि अर्जुन जो है spend करता है one third of a day for sleeping यानकि sleeping वास्ते एक दिन दा एक बटे तिन हिस्सा जो है अर्जुन टेक्स स्लीप for one third of a day कि अर्जुन जो है sleep लेंदा है यानकि सोंदा है one third of a day यानकि एक दिन दा one third हिस्सा यानकि one third part जो है अर्जुन स्लीप वास्ते लेंदा है ठीक है it means कि one by third one third दिगाल हो रही है न यानकि one जो है numerator दे बीच आएगा ति जो third दा जो three है वो जो है denominator दे बीच आएगा ठीक है one by third ठीक है या one third multiplied by एक दिन दे अंदर जो total number of hours होंदे है यानकि 24 hours ठीक है तिए 24 नो जदो आसे 3 दे ना डिवाइड करांगे ता three eights हा 24 होंदा है one नो eight ना multiply करांगे ता it means eight hours ठीक है it means कि अर्जुन जो है एक दिन दे अंदर eight hours दी जो है sleep लेंदा है यानकि अर्जुन एक दिन दे अंदर eight कंटे जो है सोंदा है हांजी होंदा सी करांगे जो साड़कुल सी पार्ट है सी पार्ट दे वीच पनाने पुछे है साड़कुल for how many hours अर्जुन watches TV कि किन्ने कंटियां वास्ते जो है अर्जुन टीवी नो वाच करता है जा फिर टीवी देखता है ठीक है for how many hours अर्जुन watches टीवी मतलब कि इनने कंटियां वास्ते जो है टीवी नो देखता है हांजी हुण इदे वीच सनु स्टेटमेंट दे अंदर गीवन है कि 1 by 12th of a day for watching TV कि अर्जुन जो है 1 by 12th जो है spend करता है watching TV दे उपर ठीक है एक दिन दा जो है 1 by 12th spend करता है watching TV हांजी हुण इदा अंसर नसी लिखांगे अर्जुन watches TV for 1 by 12th of a day ठीक है उन्हें 1 by 12th कितो आया सनु स्टेटमेंट दे अंदर गीवन है ठीक है of a day यानि कि अर्जुन जो है 1 by 12th जो है एक दिन दा जो है spend करता है TV नो वाच करन दे वीच देखन दे वीच हांजी असी हुण लिखांगे 1 by 12 multiplied by एक दिन दे अंदर जो रिपलाई करांगे इट मेंस अड़ा आंसर आओगा टू आवर्स इट मेंस कि जो अर्जुन है वो दो कंटी वास्ते सारे दिन दे वीच जो है टेवी वेखता है अर्जुन वाचिस टेवी फोर टू आवर्स इन्हें डे ओके हैं जी साड़े को अग्ये है अगला जो है डी पाट है फोर हाउ मेनी आवर्स अर्जुन प्लेज वोन दा कोशन है कि किन्ने कंट्याव अस्ते जो है अर्जुन जो है प्ले करता है अनकी खेलता है ता इदा भी सनु जो है स्टेट्मेंट दे अंदर आंसर गिवन है इदे वीच साड़े कोल है 1 by 12 of a day for playing अर्जुन जो है 1 by 12 जो है spend करता है एक दिन दा for playing यानकी खेलन वास्ते है ठीक है जी हुन इसनों सोलू कर लेने है इस लिखांगे असी अर्जुन प्लेज फोर 1 by 12 of a day इट मेंस कि जो 1 by 12 है ते उदे नाल असी हुन जो है 24 आवर्स नों यानकी एक दिन दे अंदर जो टोटल नमबर ओफ आवर्स है 24 आवर्स उस दिन आन मल्टिप्लाई करांगे 12 of a day 24 होंदा है 1 नों टू ना मल्टिप्लाई करांगे इट मेंस कि 2 आवर्स इदा मतलब ए है कि अर्जुन जो है एक दिन दे अंदर यानकी चोवी कंटियां दे अंदर जो है दो कंटि जो है यानकी 2 आवर्स जो है पले करता है खेलता है अगला जो कोशन है साड़े कोल इपाट है साड़े कोल फॉर हाउ मेनी आवर्स अर्जुन डस हीज होंवक इन दा कोशन है कि किन्ने कंटियां असते जो है अर्जुन जो है अपना होंवक करता है ठीक है अधा जो आंसर सानू गीवन है इदे विच सानू गीवन है कि 1 by 8th of a day for school homework अर्जुन जो है एक दिन दा 1 by 8th spend करता है school homework दे उपर ता चलो आओ इसनों भी हुन solo कर लेने हां हां जी इपार्ट दा आंसर है साड़े कोल अर्जुन does his homework in 1 by 8th part of a day it means कि 24 hours दा 1 by 8th part जो है अर्जुन जो है homework करन वासते जो है spend करता है it means कि 1 by 8 ठीक है 1 by 8th part ठीक है multiplied by total number of hours in a day यान कि 24 hours ता हूँ असी 24 नूँ 8 नाल डिवाइड करांगे ता 8-3 जा 24 हुन दा है 1 नूँ 3 नाल मल्टिपलाई करांगे ता 1-3 जा 3 हुन दा है it means कि 3 hours यान कि अर्जुन जो है 3 hours दे विज जो है अपना homework करता है it means कि अर्जुन जो है 24 गंटे जो 3 गंटे जो है spend क करता है अपने homework नूँ करन वास्ते है हंजी हुन साधे को लास्ट जो पार्ट है इदा question number 5 दा उदे विच है साधे को for how many hours अर्जुन spend spends with his grandparents यान कि अपने जो grandparents है उना दे नाल जो है अर्जुन किनना time जो है दिन दे विच spend करता है ये साधा question है ते statement दे अंदर सानु given है अर्जुन spends 1 by 8th of a day spends with grandparents यान कि अर्जुन जो है 1 by 8th of a day spends with grandparents ठीक है ते चलो इसनों भी सब्सक्राइब कर लहने है हूँ है हाँ जी ते इदे विच असी लिखांगे है हाँ जी अर्जुन अर्जुन spends 1 by 8th of a day with his grandparents ठीक है अर्जुन spends 1 by 8th of a day with his grandparents एदा मतलब है कि 1 by 8 multiplied by जो जो total number of hours है 1 day दे अंदर यानकी 24 hours ठीक है जी उन 24 नो असी 8 नाल divide करांगे ता 8 3 जा 24 होंदा है ते 1 नो 3 नाल multiply करांगे ता इट मींस साड़ा answer आया है 3 hours एदा मतलब ए होया कि अर्जुन जो है जोवी कंटिया दे दिन दे विच्चो तिन कंटि जो है अपने grandparents देनाल spend करता है बितानता है ठीक है 3 hours ओ जो है अपने grandparents देनाल spend करता है अर्जुन हाजी ता AC exercise 4.2 हूण असी जो है अग्य करांगे 4.3